तो citadel की कहानी शुरू होती है नादिया से, जो कि एक स्पाई है और अभी फ़िलहाल एक ट्रेन में है, जिसने न जाने ट्रेन में से एक पैसेंजर का बटुआ मार लिया है और बटुआ मारने के बाद ये आराम से सीट पे बैठ के अपने टेक सपोर्ट बंदे से बात कर रही है, जहाँ उसे वो बंदा बोलता है, एक गुड़िया जिसका बटुआ तूने मारा है उसके बैग में यूरेनियम है, वो यूरेनियम हमका चाहिए। इतने में आ जाता है ये सस्ता जेम्स बॉन्ड और महँगा Jason Bourne. You see what I did there? नहीं? एनीवे, और ये दोनों अब अपने रिलेशनशिप के बारे में करने लग जाते हैं बकचोदी।
What the fuck is going on here?
इतने में इस आदमी को लगती है भूख, तो ये जाता है उठ। इसके पीछे पीछे ये गुड़िया भी निकल लेती है। गुड़िया के पीछे पीछे निकल पड़ता है ये विलन का बैकअप, और उसके बैकअप के पीछे पीछे निकल पड़ता है अपना सस्ता जेम्स बॉन्ड और महँगा Jason Bourne. You really didn't see what I did there? Seriously? जाने दो। और अब अपना हीरो विलन को बोलता है, ए चोमू, अपने को ये सीन लंबा खींचने का नहीं, तो let us fight right here right now रे। और फिर लड़ा शुरू, जिसमें कि ये वाला सीन इन्होंने टेनेट मूवी से कॉपी किया है और ये वाला सीन बुलेट ट्रेन मूवी से। अब यहाँ अपनी हीरोइन इस आदमी को बोलती है, अरे भाई साहब आपका बटुआ गिर गया था, हम पकड़ लिए, और वैसे तो पूरी ट्रेन खाली है, पर क्या मैं आपके पास बैठ सकती हूँ please?
What the fuck is going on here?
और बदले में ये आदमी बोलता है, खुद ही पढ़ लो, है ठरकी साला। जिस पे अपनी हीरोइन बोलती है, साले ज्यादा ठरकी बन रहा है, अब मैंने तेरे अखरोट पे बंदूक तान रखी है और मैं लेने आई है ये यूरेनियम वाला बैग। जिस पर ये विलन बोलता है, अरे गुड़िया हमका मालूम है तू citadel वाली स्पाई है रे, और ये बैग खाली है, हम तुम्हारा जान लेने के वास्ते ये सब गेम प्लान किए हैं। और एक्सटेंडेड स्टोरी शॉर्ट, इस विलन की कंपनी का नाम है Manticore, और ये लोग citadel के सारे के सारे स्पाइस को एक एक करके मार रहे हैं। इतने में एंट्री होती है अपने हीरो की, और फिर से लड़ा शुरू। लड़ाई में हीरो हीरोइन सबको मार देते हैं और हीरोइन को लग जाती है पैर में गोली, और इसके बाद ट्रेन में हो जाता है explosion. And now the story comes to Italy. अब क्योंकि ये हीरो है इसलिए इसको एक भी खरोच नहीं आई, पर हीरो की याददाश्त जा चुकी है और उसकी कोई आइडेंटिटी नहीं है। उसके पास है तो सिर्फ एक नाम, Kyle Conroy. Now fast forward, आठ साल बाद अपने हीरो ने कर ली है शादी और उसकी है एक बेटी। यार एक मिनट, ये आठ साल के बच्चे इतने बड़े होते हैं क्या? अब खैर मुझे भी क्या ही पता मेरे कौन से बच्चे हैं अभी। एनीवे, तो ये अपने थेरेपिस्ट के पास जाता है और बोलता है, देखिए डॉक्टर साहब, सब सही चल रहा है हमारी जिंदगी में, पर हम जब भी आंख बंद करता हूँ तो हमका priyanka chopra दिखाई देती है। इस पर डॉक्टर बोलता है, अरे भाई तुम जाके अपना डीएनए स्कैन करवाओ, क्या पता priyanka chopra तुम्हारे रिश्ते वाली निकल जाए। हाय हाय हाय।
No! God, please, no! No!
अब अगले सीन में दिखाते हैं इस आंटी को, जो कि एक ब्रोकर है Manticore की। ये आंटी महँगा सामान चुरा के Manticore को देती है।
पच्चीस दिन में पैसा डबल।
और इसे अब चाहिए citadel एक्स केस नाम का एक ब्रीफ केस। तो ये वाली आंटी अपने भाड़े के गुंडों को भेजती है मायामी और वो लोग एक मिनट में ये सूटकेस आंटी करके चले भी जाते हैं। अब कहानी टर्न लेती है शिकागो की तरफ, जहां ये टेक सपोर्ट वाला बंदा अभी तक जिंदा है और इन लोगों के साथ केबीसी केबीसी खेल रहा है। और ये पूछता है उस ब्रीफ केस में क्या है? यार एक मिनट, वो ब्रीफ केस तो तुम लोगों का ही था ना, तो तुझे कैसे नहीं पता कि वो ब्रीफ केस में क्या है? क्या टेक सपोर्ट बनेगा रे तू? श्या। एनीवे, इतने में इसका फोन बजता है और इसको पता चलता है कि हमारा सस्ता जेम्स बॉन्ड और महंगा जेसन बॉन्ड अभी भी जिंदा है। अब यहाँ हमारा हीरो अपना पुराना सामान देख रहा होता है कि तभी इसके घर में ये टेक सपोर्ट वाला बंदा आता है और तीनों को किडनैप करके खुफिया जगह पे ले जाता है। वहां पहुंच के ये हीरो को बोलता है, ओए चोमू, तू एक स्पाई है, तू हमारी कंपनी के लिए काम करता था, पर तेरी याददाश्त चली गई। अब देख बेटा, याददाश्त का तो अपन बाद में कुछ ना कुछ कर लेंगे, पर पहले अभी अपन को वो ब्रीफकेस मांगता है, समझा कि नहीं? एंड नाउ फ्लैशबैक टाइम, आठ साल पहले, और यहाँ दिखाते हैं कि हमारी हीरोइन अभी तक जिंदा है। And that's the end of episode one. Episode number two अगले वीडियो में। तो गाइस कैसा लगा आपको ये वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। पसंद आ जाए तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों वोस्तों के साथ शेयर करो बे। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखो, बी ऑसम, बाय बाय।